दोस्तों, hard drive data recovery का जो पहले मैंने वीडियो बनाया, मतलब कि मेरा पहला वीडियो जो था, उस वीडियो में मैंने बताया कि hard drive का PCB क्यों ख़राब होता है और PCB का ब्लॉक डायग्राम के बारे में और साथ साथ कुछ कंपोनेंट के बारे में भी मैंने बात की। तो आज मैं बात करूंगा hard drive का जो PCB है, उस PCB का अलग अलग जो कंपोनेंट लगा हुआ है, उस कंपोनेंट को कैसे चेक करते हैं, इसके बारे में डिटेल में बात करूंगा। तो दोस्तों, यहाँ पे कुछ PCB आप देख रहे हैं, अलग अलग कंपनी का hard disk का PCB है। तो इस PCB में जो कंपोनेंट लगा हुआ है, इस कंपोनेंट के बारे में मैं पहले वीडियो में भी बताया, तो इस वीडियो में बता देता हूँ। यह आपका डब्ल्यू डी का डब्ल्यू डी hard disk का PCB. इस PCB में ये जो दो कंपोनेंट आप देख रहे हैं, ये दो जो एस एम डी कंपोनेंट, ये हो गया हो गया आपका TVS Diode. यहाँ पे दो छोटे छोटे जीरो ओम का रेजिस्टेंस लगा हुआ है जो फ्यूज़ की तरह काम करता है। ये आपका बायोस, ये रैम चिप, ये मेन आईसी, ये motor controller आईसी, ये मोटर कनेक्टर और ये हेड कनेक्टर। तो दोस्तों, पहले मैं बात करूंगा TVS Diode के बारे में। TVS Diode, दो TVS Diode होता है, एक फाइव वोल्ट के लिए और एक ट्वेल्व वोल्ट के लिए। तो TVS Diode ख़राब है कि नहीं है, इसका पहचान क्या है। अगर आपका PCB में पावर लगा नहीं है, PCB में पावर नहीं है, तो आप आ, कैसे चेक करोगे? मल्टीमीटर लीजिए, उसका डायोड मोड में डालिए और दोनों प्रॉब दो साइड लगाइए। अगर जीरो जीरो ऐसे कुछ शो होगा, जीरो जीरो आएगा तो मतलब आपका TVS Diode ख़राब है। और जीरो जीरो के अलावा अगर आ, कुछ अलग नंबर आएगा मतलब आपका TVS Diode ओके है। और अगर आपका पावर लगा हुआ है, यहाँ पे पावर लगा हुआ है, तो यहाँ पे जो वैल्यू शो होगा वो टेन टू थाउजेंड ओम का शो होगा। अगर टेन ओम के नीचे वैल्यू शो हुआ तो मतलब आपका TVS Diode ख़राब है। इसके बाद आते हैं आपका जो यहाँ पे जो रेजिस्टेंस लगा हुआ है जीरो ओम का, ये अगर मल्टीमीटर का दोनों प्रॉप यहाँ पे लगाओगे डायोड मोड में रख रख के, तो बीप साउंड आएगा और जीरो जीरो वैल्यू शो होगा। इसका मतलब ये ख़राब है, ये ओके है। और अगर बीप साउंड नहीं है, नहीं आया तो ये ख़राब है। इसको चेंज करने की ज़रूरत नहीं, इसको निकाल दीजिए और कोई वायर के द्वारा शॉर्ट कीजिए, काम चल जाएगा। फिर मैं आता हूँ motor controller IC में। motor controller अगर आपका TVS Diode और जो 2.5 इंच का जो लैपटॉप का hard drive होता है, तो उस hard drive में TVS Diode नहीं रहता है, वहाँ पे रहता है इंसुलेंस रेजिस्टेंस। तो इंसुलेंस रेजिस्टेंस और TVS Diode अगर आपका ओके है तो आप motor controller IC को चेक कीजिए। कैसे चेक करोगे कि motor controller IC का जो आउटपुट है, उस आउटपुट में दस से थाउजेंड ओम तक का वैल्यू शो होना चाहिए।
तो वैल्यू आप कहाँ चेक चेक करोगे, ये जो मोटर कनेक्टर है, इस मोटर कनेक्टर में आपका motor controller IC का आउटपुट शो होगा। यहाँ पे आप चेक कीजिए कि वैल्यू क्या है। अगर टेन ओम के नीचे वैल्यू शो हुआ तो मतलब आपका motor controller IC ख़राब है। इसको आप निकाल दीजिए, दूसरे कोई बोर्ड से इसको रिप्लेस कीजिए। फिर मैं बात करूँगा मेन आईसी के बारे में। तो दोस्तों मेन आईसी में भी आपका वोल्ट शो होगा three point three to five point five volt अगर शो हुआ तो मतलब आपका आईसी ओके है। अगर ख़राब हुआ, उससे कम वोल्ट मिला तो जो यहाँ पे जो कैपेसिटर आप, आप देख रहे हैं, इस कैपेसिटर को आप चेक कीजिए कहीं पे कैपेसिटर ख़राब होगा। अगर पूरा बोर्ड ओके है तो आपका ये चिप चेंज करना पड़ेगा। और एक और एक बात कि PCB ख़राब है ये कैसे आप कंफर्म करोगे? दोस्तों जब आप hard disk में पावर दे, पावर देते हैं तो hard disk को ऐसे अगर टच करोगे तो hard disk का जो अंदर प्लेट है या फिर मोटर है वो स्पिन कर रहा है कि नहीं है, वो आपका आ, आ, हाथ में सेंस होगा। <clears throat> अगर hard disk पूरा पूरी dead है तो मतलब आपका PCB में प्रॉब्लम है। और अगर hard disk क्लिकिंग साउंड आ रहा है, कुछ साउंड आ रहा है, तो मतलब आपका PCB ओके है, अंदर कुछ प्रॉब्लम है। तो अंदर क्या प्रॉब्लम है इसके बारे में मैं बाद में वीडियो बनाऊंगा। तो पावर अप ठीक से नहीं हो रहा है, स्पिन ठीक से नहीं कर पा रहा है और dead है, या फिर PCB में कोई बर्न मार्क है, तो आपको PCB का रिपेयर करने की ज़रूरत है। जिस कंपोनेंट के ऊपर बर्न का मार्क है उस कंपोनेंट को आप निकाल दीजिए और दूसरा कंपोनेंट वहाँ पे लगा दीजिए। तो दोस्तों ये हो गया आपका PCB चेकिंग के बारे में डिटेल में वीडियो। और एक बात, ये जो PCB है इसके देख के मुझे याद आया, इस PCB में आप देख सकते हैं यहाँ पे जो हेड का कनेक्ट कनेक्शन है, हेड कनेक्टर है, इस कनेक्टर में बहुत सारे मॉइस्चर है। तो ऐसे अगर PCB ओपन करके आपको आप आपने देखा कि यहाँ पे बहुत सारे मॉइस्चर है, तो इसको फर्स्ट कोई रबर लेके या फिर कोई इरेजर लेके इसको क्लीन कीजिए। हो सकता है कि इसके कनेक्टर ख़राब होने की वजह से आपका hard disk नहीं चल रहा है। तो ये जो कनेक्टर है इस कनेक्टर को पहले आपको क्लीन करना पड़ेगा, फिर आप चेक कीजिए कि अदर्स कोई कंपोनेंट ख़राब है कि नहीं है। तो दोस्तों आज इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं बताऊंगा कि अलग अलग hard disk का अलग अलग क्या क्या प्रॉब्लम हो सकता है, उसका सॉल्यूशन क्या। उसके बाद मैं hard disk का अंदर के बारे में वीडियो बनाऊंगा कि क्यों क्लिकिंग साउंड आता है, इसके बारे में मैं डिटेल में वीडियो बनाऊंगा। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कोई कमेंट करना हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं।